दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, ठीक है। और प्रकाश का यहाँ, प्रकाश के परावर्तन का यहाँ पर हमने डेफिनेशन भी लिख रखा है, यहाँ पर हमने एग्जाम्पल भी लिख रखा है, ठीक है। और दोस्तों इसके साथ साथ हम लोग इस चीज़ को एकदम से प्रैक्टिकली समझने वाले हैं कि किस तरीके से ये जो प्रकाश का परावर्तन है हम अपने रियल लाइफ में इसको हम कैसे देखें, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमें प्रैक्टिकल करना पड़ेगा जी। इस प्रैक्टिकल को आप एकदम घर पे भी कर सकते हैं, इतना आसान प्रैक्टिकल है, ठीक है। और दोस्तों एक चीज़ और कि अगर आप इसको, इस डेफिनेशन को अगर आप रट्टा मारते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा कितना याद रहेगा, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, ठीक है। उसके बाद से फिर भूल जाएंगे। लेकिन अगर आप इस चीज़ को प्रैक्टिकली सीख लेते हैं तो आपको कभी भी नहीं भूलने वाला, हमेशा याद रहेगा, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा, ठीक है, क्योंकि लास्ट में आपको मैं प्रैक्टिकल बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले तो हम लोग प्रकाश का परावर्तन, जिसको इंग्लिश में हम लोग कहते हैं Reflection of light, तो ये चीज़ हो गया। अब इसका हम लोग क्या करते हैं, परिभाषा देख लेते हैं। तो परिभाषा में क्या है कि जब प्रकाश किसी माध्यम से आता है, ठीक है, जब प्रकाश किसी माध्यम से आता है और वह, और वह जब किसी चिकने तल से टकराता है तब वह पुनः अपने ही माध्यम में लौट जाता है। इस घटना को ही प्रकाश का परावर्तन कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हमारा हो गया। अब ये वाला चीज़, ये जो डिफिनीसन है, ये वाला इस पर कैसे काम करता है वो चीज़ पहले समझ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा है, ये जो नीचे आप देख रहे हैं ये हमारा एक शीशा है, ठीक है, समतल दर्पण है जिसमें हम लोग फेस वगैरह देखते हैं। तो ये हमारा समतल दर्पण है। अब ये जो छोटी-छोटी लाइन देख रहे हैं आप, ये वाला, इसका क्या मतलब होता है, तो देखिए समतल दर्पण में अगर आप पीछे देखेंगे तो एक पेंट लगा होता है, ठीक है। तो उसी पेंट को हम लोग इस तरीके से दर्शाते हैं। ये वाला जो लाइन है ये वही दर्शा रहा है कि पीछे, इस दर्पण के पीछे पेंट लगा हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अब समझिए इसमें क्या कह रहा है शुरुआत में कि जब प्रकाश किसी माध्यम से आता है, तो मान लीजिए ये वाला आपका टॉर्च है, ठीक है, टॉर्च यहाँ पर हमने बना रखा है, आप लोग सही से देख लीजिएगा। तो इसमें क्या हो रहा है कि जब हम टॉर्च को जला रहे हैं तब क्या हो रहा है, इसका जो प्रकाश है यहाँ पर पहले यहाँ पर आकर पड़ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर पड़ने के बाद से क्या हो रहा है कि यहाँ पर पड़ा और फिर से ये ऊपर ही निकल गया। तो वही चीज़ यहाँ पर दे रखा है कि जब प्रकाश किसी माध्यम से आता है, तो देखिए ये टॉर्च इसका माध्यम है, इसी से आ रहा है तो आता है, और वह जब किसी चिकने तल से टकराता है तो ये शीशा एकदम से चिकना होता है, तो प्रकाश आया और शीशा से टकराया तो टकराता है, तब वह पुनः अपने ही माध्यम में लौट जाता है, तो पुनः वो अपने ही माध्यम में लौट जाता है। अब इसका क्या मतलब है समझिए। तो प्रकाश क्या हो रहा है, ऊपर से ही आ रहा है, ठीक है। प्रकाश क्या हुआ, ऊपर से इस तरीके से आया और फिर क्या हुआ, टकराया और फिर ऊपर ही निकल गया। मतलब कि ऊपर, मतलब जिस माध्यम से आया है उसी माध्यम में फिर ऊपर निकल गया है।
ठीक है। तो जो जब प्रकाश आता है उसको हम कहते हैं आपतित किरण, और टकरा करके जब चला जाता है उसको हम कहते हैं परावर्तित किरण, ठीक है। और ये जो बीच में आप अभिलंब देख रहे हैं इसका यहाँ पर कोई रोल नहीं है, बस इस चीज़ को हम इसलिए खींचते हैं ताकि हम ये चीज़ दर्शा सकें कि इस यहाँ से यहाँ से इधर वाला जो पार्ट है ये आपका आपतित किरण का है, और यहाँ से इधर वाला जो पार्ट है ये आपका परावर्तित किरण का है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपतित किरण को हम आई से दर्शाते हैं, परावर्तित किरण को हम आर से दर्शाते हैं। तो आपतित किरण को हम लोग कहते हैं इंसिडेंट रे, ठीक है, इंसिडेंट रे कहते हैं, इसीलिए हम इसको आई से दर्शाते हैं। परावर्तित किरण को हम आर से दर्शाते हैं क्योंकि इसको हम लोग क्या कहते हैं, रिफ्लेक्शन, ठीक है, Reflection of light कहते हैं। तो Reflection of light के कारण आर इसमें आता है, इसलिए इसको हम आर से दर्शाते हैं। तो ये चीज़ तो मान लीजिए हो गया, ठीक है, ये तो किताबी चीज़ें हो गई। अब इस चीज़ को हम लोग किस तरीके से अपने लाइफ में, अपने दैनिक जीवन में किस तरीके से इसको हम प्रैक्टिकली समझ सकते हैं।
दोस्तों प्रकाश तो
के परावर्तन को आप एकदम से आंखों से प्रैक्टिकली कैसे देख सकते हैं, तो देखिए उसके लिए दो चीज़ें चाहिए। पहला आपको टॉर्च एक चाहिए और दूसरा आपको एक शीशा चाहिए, ठीक है। अब क्या करिए, टॉर्च और शीशे को लेकर के आप एक रूम में चले जाइए, ठीक है, और रूम में शीशे को आप ज़मीन पर रख दीजिए। अब दोस्तों इस तरीके से आपको शीशे को क्या करना है, रूम में जा करके और ज़मीन पर रख देना है, ठीक है। और शीशे से थोड़ा सा दूर खड़े होकर के, मान लीजिए यहाँ पर आप खड़े हैं, ठीक है। अब टॉर्च को क्या करिए, यहाँ पर हाथ में ले करके, और यहाँ से आपका ये टॉर्च है, पर ये आपका है टॉर्च, ठीक है। तो टॉर्च को जब आप इस पर जलाएंगे, इस टॉर्च को जब आप इस पर करेंगे तो इसका फोकस क्या होगा, इस पर शीशे पर पड़ेगा, ठीक है। तो जब इसका फोकस शीशे पर पड़ेगा तो आप देख पाएंगे कि इस पर ये टकरा करके और फिर इसका जो फोकस है वो ऊपर निकल जा रहा है इधर से, ठीक है, इस तरीके से। तो यही आपका होता है प्रकाश का परावर्तन, ठीक है। तो इस चीज़ को जब आपको एग्जाम में लिखना होगा तो इस तरीके से लिख सकते हैं कि जब प्रकाश किसी माध्यम से आता है, ठीक है, और आ करके जब वह किसी चिकने तल से टकराता है तब वो क्या होता है, पुनः वह टकरा करके अपने ही माध्यम में निकल जाता है, ठीक है। और इस घटना को हम कहते हैं प्रकाश का परावर्तन। तो इस प्रैक्टिकल को आप स्वयं करके देखिए और कमेंट बॉक्स जरूर बताइएगा कि ये चीज़ ऐसा काम कर रहा है या फिर नहीं करेगा, ठीक है, करेगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा।